उम स्री गनेशा नमा दोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 सितंबर गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भैतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविस्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुने उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपनी प्रतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंदरित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सैयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यों में समय नष्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्थी के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हनी की भी आज संभाव ना है विध्यारती अपनी पढ़ाई के प्रती और अधिक ध्यान केंदरित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बनाकर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तो साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजर्गों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी सम्मंदित कारों को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तो अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक संपत्ती सम्मंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है वेवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाईट कैसे रहने वाली हैं दोस्तो परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पूर्ण सहयोग रहेगा, जिसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मधुर्त आएगी, पती-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे, सौपिंग और मौज मस्ती में आज समय व्यतित होगा, प्रेम सं मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज करें, इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे, दोस्तो बात कर लेते हैं जब कावेवेशाय केरियर क्या सा रहने वाला है, दोस्तो पार्टनर्शिप संबंदित कार में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही हैं, कार्रे को विश्तरित करने संबंदित योजने भी आज बनेंगी, नोकरी पेश व्यक्तियों के कामकाज आज ज़्यादा रहेंगे, प्रतिष्ट लोगों से अपने संपर्कों को आप और अधिक मजबूत करें, उनके द अबलियत द्वारा अपने प्रतिष्टान में कुछ बदलाव लाने की कोशिस करेंगे और उसमें आप सफल भी रहेंगे, कुछ नए जन संपर्क भी आज इस्थापित होंगे, ऑफिस में बॉस वे अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे, वेवसाइक गतिविदिय को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें, जिससे आप बहतरीन नर्न ले पाएं, दोस्तों नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरतें, वेवसाइक गतिविदियों में सुधा करमचारियों के प्रति आपकी उदारता वे उत्तम वेवार उनकी कारे छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा, दोस्तों साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गतिविदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे, अपनी कारे प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना क बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा, दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तों आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा, परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है, इ दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या है, दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्रीहरी विश्नुजी को पीले रंग की मिठाई का भूग लगाएं, और साथी साथ केसर का तिलक सबसे पहले आप भगव समस्त कष्टों को दूर करेंगे, जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लही हैं, समस्त परिशानियों कांत करेंगे, और आपको जल्द ही सुब फलो के प्राप्ती होंगी, और आपके समस्त मनों कामने भगवान श्रीहरी विश्नुजी अवश्य ही पूण करेंगे, दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्नुजी का शिरवाद आपको प्राप्त हो, सक्के दिल से कमेंट स्बोक्स में जैस श्रीहरी विश्नुज वश्य लिखें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, धन्यवाद